इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जो पैप्टिक अलसरोग से जुड़ा है यह संक्रमन पैदा करने वाले बैक्टीरिया की और वृद्धी को रोकता है और आपके संक्रमन का इलाज करने में मदद करता है यह दवा आम तोर पर आपको बहुत जल्दी बहतर महसूस कराती है हाला कि जब तक आप बहतर महसूस करते हैं तब तक आपको इसे तब तक लेना जारी रखना चाहिए जब तक कि आप बहतर महसूस न करें यह सुनिश्चित करने के लिए कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और प्रतिरोधी नहीं बनते हैं इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें इसे चबाएं, कुछलें या तोड़ें नहीं क्लेरिविन 500 टेबलेट भूजन के साथ या बिना भूजन किये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए टायरा माइन युक भूजन जैसे चीज, स्मोक्ट फिश, मीट और कुछ प्रकार की बियर के साथ क्लेरिविन 500 टेबलेट से बचें क्लेरिविन 500 टेबलेट एक एंटी बाउटिक है यह महत्वपून कारियों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संचलेशन को रोक कर काम करता है इस प्रकार यह बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है और संक्रमन को फैलने से रोकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद